हेलो एंड वेलकम माई डियर फ्रेंड्स आज का जो हमारा टॉपिक है सुनार सुनार क्या होता है और यह कैसे वर्क करता है दोस्तों इंसान ने साइन्स और टेकनोलोजी के छेतर में इतनी ज़्यादा तरक्की कर लिया है कि उसके बारे में सायद आप पढ़ते पढ़ते ठक जाएं दोस्तों जैसे हवा में एरक्राफ्ट या मिसाइल्स का पता लगाने के लिए हम रडार का इस्तेमाल करते हैं वैसे ही पानी में समुंदर की गहराई या मचलियों के जुंड का पता करने के लिए इस टेकनोलोजी का इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम है सोनार देखे आ采नार की फॉल फॉर्म जानते हैं ते देखे दोस्तों जैसा की लिखा हुआ है सुनार की फुल फॉल फॉल मा है शांड नवीगेशन एंड रेंजिंग्साओं जवनगे ज़U काはूल है और और इसकी definitions क्या होती है दोस्तों देखेदा है sonar is an apparatus which is used to find the depth of the sea our to locate the underwater things like soul of fish, sea pricks and enemy submarines क्या होता है दोस्तों सोनार क्या होता है actually basic तोर पर इसको कहते हो यह एक device है यह device है जिसका इस्तेमाल पानी वाले जहाजों गहरा में होता है और इसका काम सिर्फ इतना होता है कि यह समुंदर की गहराईन आपता है और जैसे enemies submarine होती है जैसे दुस्मनों के जहाज हो सकते है या फिर मचलियों के बड़े बड़े जूंड हो सकते हैं इस सब चीजों का यह पता लगाता है तो आईए देखते हैं सोनार काम कैसे करता है देखे दोस्तों सोनार जो device होती है उसके अंदर दो parts होते हैं एक होता है transmitter और एक होता है receiver transmitter का काम होता है दोस्तों ultrasonic sound wave को produce करना मतलब transmitter जो है ultrasonic sound wave produce करती है जो की जाती है और receiver जो होता है receiver क्या करता है receiver दोस्तों ultrasonic sound wave यहां से transmitter ने भेजी है उसको receive करने का काम करता है इसके अंदर काम कैसे होता है और यह कैसे किसी चीज की दूरी का पता लगाती है आईए देखते हैं समझते हैं जैसे मान लीजे दोस्तों यह transmitter ने अपनी ultrasonic sound wave प्रोड्यूस की मतलब भेजी ultrasonic sound wave प्रोड्यूस की और उसको receiver ने receive कर ली 4 सिकेंड के बाद तो जैसा कि दोस्तों मैं कहा रहा हूं कि time इसमें कितना लगा दोस्तों time इसमें लगा 4 सिकेंड का मतलब कि जब भी वो ultrasonic sound wave प्रोड्यूस की गई और जो receive की गई प्रोड्यूस करने और receive करने के बीच का जो समय था वो 4 सिकेंड के बाद वो ultrasonic sound wave receive कर लिया अच्छा आपको पता है कि speed of sound speed of sound होता है 1500 meter per second 1500 meter per second 1500 meter per second 1500 meter per second उसकी speed हुई और उसको समय लगा 4 सिकेंड का तो यहां से दोस्तों आपको पता है कि speed is equal to होता है distance upon time और distance is equal to हो जाएगा speed into time यानि कि distance निकालना होगा तो आप 1500 को multiply करोगे 4 से तो 156,000 meter क्या समझ में आया दोस्तों कि 6000 meter उसकी distance हुई किसकी ultrasonic जो sound wave produce हुई उसने distance कितनी ट्रेवल की उसने distance ट्रेवल की 6000 meter 6000 meter जो उसने distance ट्रेवल की वह दोनों तरपते हैं कि ना मतलब इधर से भी गई और इधर से भी गई मतलब कि उस चीज की यह जो नीचे सब्मेराइन इनमी सब्मेराइन है उसकी distance कितनी होगी उसकी distance इतनी होगी कि जितना भी ultrasonic sound wave distance कवर की होगी उसकी आधी क्योंकि आधा तो उसने जाने में लगाया और आधा आने में लगाया तो इनमी सब्मेराइन इनमी सब्मेराइन कितने दोरी पे 6000 का half मतलब 3000 की गहराई में वो रहेगा यह बहुत आसानी से पता लगाता है और इसी के अंदर कल्कुलेटर अरुभी होता है यह सब कुछ कल्कुलेट खुद करें लेता है सोनार के अंदर ट्रांस्मीटर रिसीवर और वो कल्कुलेटर जो करेता है कि इनमी सब्माराइन या मचलियों का जून जो है वह कितना नीचे है वीडियो अच्छा लगए तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजेगा